नमस्कार दोस्तों आज मैं आप लोगों को शकुनी के बारे में बताऊंगा कि शकुनी कुरुवन्स का विनास क्यूं जाते थे महावारत में शकुनी एक एक एसे पात्र है जिनको महावारत के महाज़े दुका भिलेन और जम्मेदार मना जाता है शकुनी जानते थे के महावारत के युद में गोरब की हार होगी उसके बाद भी अपने बेहन के खांदान का सर्वनाश करवा दिया था शकुनी हमेशा से बुरे खैलो वाली वैक्ती नहीं थे वो अपने बेहन से बहुत प्रेम करते थे शकुनी कभी नहीं चाहते थे कि उनके बेहन के शादी नेत रहें ध्रतरास्ट से हो लेकिन भिस्म के दवाब की वज़े से شकुनी को ठितरास्ट से अपने बेहन का विभाव करवाना पड़ा था तवस्मे कुरूबंस से बदला लेने के लिए कुरूबंस के जर को खोदना शुरू किया जिसके वज़े से तुर्यधन ने कुरुबंस को कुरुक्षित्र के महारण में उतार दिया शकुनी गांधर साम्रजु के राजा थे लेकिन उसके वाद भी अपना अधिक तर जीवन बहन गांधरी के सचुरॉल में व्यतित किया था गांधरी के साधी जब दितरास्ट से हुई तब शकुनी और उनकी एक सकी हस्तिनापूर गए थे साथ ही राजनेतिक उद्ध्यसों के वज़े से शकुनी को हस्तिनापूर रखा गया अपने बहन और परिवार का बदला लेने के लिए शकुनी को गांधार राज तैगना पड़ा और अपने बहन और भांजों के साथ हस्तिनापू रहने लगे यही रहकर अपने सार्यांत्र को पूरा करने के लिए शकुनी कोरव और पांडव पुत्रों के बीच गहरी खाई बनाते गए गांधारी दितराष्ट से शादी करने से पहले एक बकरे के बिदवा थी किसी प्रकुप से मुक्ती के लिए जोती से उन्हें गांधारी के बिवा एक बकरे से करवाय था और फिर उस बकरे की बली दे दे थी और ये इसके बाद दितराष्ट से बिवा हुआ ये जानकारी जब धितुरास्ट को मिली तो उन्होंने गांधा राज़ पर हमला कर दिया और गांधारी के पिता राजा सुबल और माता सुदर्मा शकुनी समेत सौ पुत्रों को जेल में बंद कर दिया जिल में सभी के साथ बुरा बरताब किया और रोज सिर्फ मुठी आनाज सभी को दिया जाता था इसका एक-एक दाना सभी के हिस्से में आता था धीरे-धीरे भूग से राजा सुबल को कई पुत्र की मौत हो गई राजा सुबल ने कुरूबंच से बदला लेने के लिए अपने पुत्रों में से सबसे बुद्धिमान और चतुर शकुनी को बचाने का फैसला किया और इसको प्रतिशोद के लिए तैयार किया सभी लोग अपना-पना भोजन शकुनी को देने लगे और शकुनी ने अपने आखों के सामने अपने परिवार के औंधोच देखा मृत्तु से पहले राजा सुबल ने थिटरास्ट से शकुनी को चोड़ने के बिंदी की जिसको थिटरास्ट ने मान लिया राजमाहल की चका चौद में शकुनी अपना प्रतिशोद ना भूल पाए भूल जाए इसलिए सभी ने मिलकर उसका एक पैर तोड़ दिया जिसके वज़े से अपने परिवार के अपमान की बात वो याद रखे तब से शकुनी लंगरा कर चलने लगा इस तरह की कथा शकुनी के संदर में प्रचलित है शकुनी के पास उनके पीता राजा सुबल के हड़ी से बने थे इस पासा को शकुनी चौसर खेलते टाइंग महरा थाशिल किया था और कौरव में भी इसका मुह जगा दिया था इसको देखते हुए मरने से पहले राजा सुबल ने शकुनी को अपने हड़ी से पासा बनवाने के लिए कहा था राजा सुबल ने कहा था कि ये पासा हमेशा तुमारे आग्या मानेंगे और कोई तुमको हरा नहीं सकता साथ ही इनी पासों से जितराष्ट के बंच का अंठ हो गया राजा सुबल के मरने के बाद उनकी कुछ हड़िया शकुनी ने बचा कर रख ली थी और फिर उनसे ये पासे बनवाये थे हड़ियों से बने पासों से चौशर खेलने के वज़े से पांडव सब कुछ हार गया द्रवपदी के चीरहरण हुआ और अंठ में महा भारत का महा युद्ध हुआ महा भारत के युद्ध में शकुनी पांडव, पुत्र और कौरब दोनों से ही नफरत करता था पांडव ने समय समय अनेक कस्थ ले और कई अबसरों पर पांडव को परिसान भी किया जा रहा था साथ ही शकुनी के पेर का भी पांडव ने मजा गुरूआ था कुरुक्षत्य के युद्ध में पांड़ पुत्र नकुल ने शकुनी और उनके पुत्र उलुक को मार दिया था महावारत युद्ध के बाद शुकृष्ण ने भीम को बुलाया और कहा कि इन पासों से इतना बड़ा नरसंग मार हो गया इसलिए भविष्व में ऐसे ना हो तो तुम इनको नस्ट कर दो ताकि किसी को किसी के पासे मिलना सके अरजुन उधर से निकल रहते और कृष्ण जी ये आधी बात सुनकर पासों को लेकर निकल गए कुछ दूर जाकर एक बड़ी नदी में उन पासों को फेक दिया और कृष्ण जी को बता दिया स्रिकेशन ने कहा कि तुमने बहुत बड़ा अनर्थ खर दिया अगर ये पासे बहते हुए किसी के हाथ लग जाए तो जुआ फिर से आरंब हो जाएगा और इनसान की बरबादी का कारण बनेगा अन्त में ये ही हुआ कि पासे किसी आम इनसान के हाथ लग गे और परिनाम ये हुआ कि जुआ किसी ना किसी गूप में आज भी समाज में मौझूद है तो दोस्तों ये था साकुनी के बारे में कुछ जानकारी